नश्कार दोस्तों, ये वीडियो एक्टोरियल कंपाइलेशन फो मेंज का पार्ट हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके एक्टोरियल की वीडियोज पेपर वाइस और टोबिक वाइस देख सकते हों। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाग की वीडियोज को देखना चाहते हों, तो लेकिन देखो, वर्ल्ड के पास कुछी टूल्स, कुछी डिवाइसीज ऐसे हैं, जो COVID-19 के खिलाफ लडाई में इंपोर्टन साबित हो रहे हैं। जिसमें से एक है टेक्नोलोजी। कुछ एक्जामपल्स आप देखिए, किस परकार से टेक्नोलोजी का उप्योग किया जा रहा हैं, वर्ल्ड के द्वरा, COVID-19 की महमारी से निपतने के लिए। चाहे देखो, टेक्नोलोजी की साहिता से, वैक्सिन डवलप करने की बात हो, या फिर लोगडाउन की सिचुएशन में, एजुकेशन प्रोवाइड करने की बात हो, एवन लोगडाउन की सिचुएशन मे लोग घरों पर हैं, और टेक्नोलोजी एक ऐसा माद्यम है, जो लोगडाउन की सिचुएशन में, टेली मेडिसीन के लिए भी किया जा रहा हैं, हमारे इस आर्टिकल का जो फोकस हैं, वो टेली मेडिसीन पर ही हैं, सबसे पहले आप मुझे टेली मेडिसीन का मतलब आपने ये वर्ड जरूर सुना होगा, जब देखो टेली कम्मिकेशन या फिर इन्फोर्मेशन टेक्नोजी का इस्तमाल किया जाता हैं, क्लिनिकल हेल्ट केर प्रोवाइड करने के लिए दूर दूर तक तो इसे टेली मेडिसीन कहा जाता हैं, जैसे ये डोक्टर हैं, डोक् टेली मेडिसीन का एक्जामपल हैं, टेली मेडिसीन के देखो काफी सारे फाइदे हैं, सबसे बड़ा फाइदा तो ये हैं, दूर द्राज के एरियाज में भी हेल्थ केर प्रोवाइड की जा सकती हैं, टेली मेडिसीन की साइथा से, दूसरा फाइदा ये हैं, कॉस्ट कट सकते हैं डोक्टर से इसमें खर्चा भी कम आएगा उनको क्लिनिक में जाना नहीं पड़ेगा टाइम की बचत होगी और कोश्ट भी कम लगेगी नेक्स्ट देखो health professionals की बहुत shortage है हमरे देश में और ऐसी situation है कहीं कहीं health professionals ज़दा हैं जैसे सहरों में और गाओं में कम हैं तो ना सिरथ कम health professionals की कमी को पूरा किया सकता है कुछ हर्द तक telemedicine की साइटा से बलकि वो health professionals जिनके पास सहरों में थोड़ा कम समय होता है वो अपने कम समय का इस्तिमाल कर सकते हैं यानि खाली समय का इस्तिमाल कर सकते हैं रूल एरियाज में हेल्थ केर प्रोवाइट दरने के लिए नेक्स्ट पॉइंट जैसे देखो COVID-19 का डिजीज है स्वाइन फ्लू है इसमें क्या होता है? खत्रा होता है कि पेशेंट से जो वाइरस है वो ट्रांस्मीट कर सकता है हेल्थ प्रोफेशनल्स में तो टेली मेडिसिन इस चीज को प्रिवेंट कर देता है क्योंकि डिरेक्ट संपरक होता नहीं है पेशेंट में और डोक्टर के बीच इसलिए ट्रांस्मीट का जो खत्रा है वो भी कम हो जाता है इस परकार से हमने टेली मेडिसिन के काफी सारे फाइदे डिसकस किये देखो टेली मेडिसिन की जो ये टेकनोजी है वैसे नई टेकनोजी नहीं है 2000 में सबसे पहली बार हमारे देश में टेली मेडिसिन का इस्तमाल किया गया था लेकिन उसके बाद कोई कानून नहीं बना तो एक systematic धंग से जो इस्तमाल होना चाहिए था टेली मेडिसिन का उस परकार से इस्तमाल टेली मेडिसिन का नहीं हो सका लेकिन अभी lockdown लगा पूरे देश में कोवीड-19 की महमारी के कारण तो टेली मेडिसिन का इस्तमाल किया जाने लगा बड़े सकेल पर इवन सरकार ने भी guidelines जारी की कि बाकी जो दूसरे health issues पर consultation प्राप्त करनी है तो ज़्यादा से ज़्यादा consultation प्राप्त की जाए टेली मेडिसिन की साहिता से इससे लोगों ने hospital में जाना कम कर दिया मतलब देखो आगर emergency है तो तो जाना ही पड़ेगा otherwise routine check-up है तो टेली मेडिसिन की साहिता से डोक्टर से consult किया जा सकता है और आज कल technology इतनी ज़्यादा advance हो चुकी है कि डोक्टर दूर बैठे high quality images ले सकते हैं डोक्टर दूर बैठे जो heartbeat है उनको भी सुन सकते हैं मतलब technology आज के समय में काफी ज़्यादा advance हो चुकी है अंत में ये कहा जाता है देखो lockdown की वज़े से technology के नए नए फाइदे सामने आ रही हैं अब हमें realize हो रहा है कि technology का हम कितने बहतर ढंक से इस्तमाल कर सकते हैं बट आशकता ये भी है कि ए प्रोपर प्रोटोकोल प्रोपर फ्रेमवर्क हो जिसके तहत technology का अच्छे से इस्तमाल किया जाए अदरवाइस तो देखो healthcare की जो quality है वो degrade हो सकती है तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिसकस किया telemedicine से समदित question UPSC के द्वारा पूछा जा सकता है कि telemedicine से आप क्या समझते हो telemedicine की opportunities या फिर limitations को आप examine कीजिये तो इस प्रकार के question के लिए आप तयार रहे है इस discussion में फिलाल इतना ही है Thank you, thank you very much for discussion